Welcome to Infotech Talks. आज हम बात करने वाले हैं एक Software developer करता क्या है, उसकी डेली लाइफ रूटीन क्या होती है और ऑफिस के अंदर उसको कैसे कैसे काम करने पड़ते हैं, राइट। सो ये इस वीडियो के पॉइंट्स है। सबसे पहले हम क्लासिफिकेशन करेंगे सॉफ्टवेयर इंजीनियर की, क्योंकि क्लासिफिकेशन करना इसलिए जरूरी है क्योंकि Software developer के काम उसके एक्सपीरियंस के हिसाब से डिसाइड होते हैं, राइट। और बाद में सॉफ्टवेयर डेवलपर्स क्या क्या चीज़ें बनाते हैं और कैसे कैसे बनाते हैं वो बात करेंगे। बहुत सारे मीटिंग अटेंड करनी पड़ती हैं Software developer को, कब कब करनी पड़ती है, कैसी कैसी मीटिंग होती है उसके बारे में बात करेंगे। रिक्वायरमेंट एनालिसिस के अंदर प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट होती है और दो चार चीज़ें और होती हैं। टाइम रिक्वायरमेंट होता है कि टाइम के एनालिसिस किस तरीके से करेंगे, तो ये सारी चीज़ें हम एनालिसिस करते हैं और वो बताऊंगा कि कौन सा डेवलपर कितने एक्सपीरियंस वाला करता है और कैसे करता है, राइट। उसके बाद में इंटरव्यू और ट्रेनिंग। मैं इंटरव्यू देने की बात नहीं कर रहा हूँ जब एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर इंटरव्यू देता है, इंजीनियर देता है, मैं उस टाइम की बात कर रहा हूँ जब कोई और डेवलपर को हायर कर रही होती है कंपनी, तो वो इंटरव्यू लेता है उस टाइम पे। और कई बार ट्रेनिंग की जरूरत पड़ती है, चाहे वो चार साल एक्सपीरियंस वाला क्यों ना, उसको भी ट्रेनिंग की जरूरत पड़ जाती है। वो क्यों पड़ती है, कैसे पड़ती है, वही मैं आपको बताऊंगा। और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट जो एक उसका डिपार्टमेंट होता है उसके अंदर उसका इन्वायरमेंट कैसा होता है, काफ़ी रश होता है, काफ़ी रिलैक्स होता है, कूल होता है, कैसा होता है, और या फिर किसी चीज़ पे डिपेंड करता है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो वो कर लीजिए। रीज़न मैं बताता हूँ कि आपको क्यों करना चाहिए हमारा चैनल सब्सक्राइब। एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहते हैं तो उसके लिए मैं बहुत सारे वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के ऊपर वीडियोज़ बनाता हूँ, लेटेस्ट टूल्स और टेक्नोलॉजी जो यूज़ होती है कंपनीज के अंदर उसके ऊपर मैं वीडियोज़ बनाता हूँ। और अगर आपके पास अभी के लिए छोटी कंपनी है, छोटी कंपनी के अंदर काम कर रहे हो, आपको जॉब स्विच करनी है अच्छी कंपनी में, तो उसके लिए मैं बताता रहता हूँ। और आपको ये सब सारी चीज़ें पता चल जाएंगी कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर कैसे काम करता है और क्या वर्क इन्वायरमेंट रहता है, इंटरव्यू प्रोसेस क्या होता है, बड़ी कंपनी का प्रोसेस क्या रहता है, सब चीज़ें मैं आपको बता दूंगा, राइट। इस वीडियो में नहीं, और भी मेरी बहुत सारी वीडियोज़ आने वाली होती हैं। सो, सबसे पहले एक सॉफ्टवेयर डेवलपर की क्लासिफिकेशन करते हैं। देखो, तीन चार तरीके के डेवलपर होते हैं। एक तो ट्रेनीज होते हैं। ट्रेनीज का होता है जब कोई फ्रेशर हम जस्ट वो कॉलेज से पास आउट हुआ होता है और उसको जस्ट कंपनी के अंदर एंट्री करनी होती है, राइट। तो उसको सबसे पहले ट्रेनिंग करवाई जाती है। ट्रेनिंग तीन से लेकर छः महीने तक की ट्रेनिंग हो सकती है, डिपेंड करता है वो किस टेक्नोलॉजी के ऊपर है, राइट। उसके बाद में जैसे वो अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट करता है उसको जूनियर डेवलपर बना दिया जाता है। जूनियर डेवलपर छोटे छोटे टास्क करता है तो अपने वो सीनियर्स की हेल्प हो जाती है उससे, राइट। उसके पास बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है, बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं होता कि यार उसको काम करके ही देना है, ठीक है। वो छोटे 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 काम करता है और सीनियर्स की हेल्प से करता है, राइट। उसके बाद में क्या होता है, सीनियर डेवलपर वो एक रिस्पॉन्सिबल डेवलपर होता है और उसके पास थोड़ा सा कहें तो बर्डन होता है कि जो जूनियर डेवलपर्स होते हैं उनको सिखाना भी होता है और कई बार उनको क्लाइंट से भी बात करनी होती है और मेनली जो डेवलपर डेवलपमेंट का काम होता है और रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो सीनियर डेवलपर के ऊपर होती है। देन आते हैं लीड डेवलपर्स। लीड डेवलपर का मेनली काम होता है कम्युनिकेशन करना। वो क्लाइंट से कम्युनिकेशन करते हैं, मैनेजर से, सीनियर मैनेजर से, कई बार ऐसा होता है कि कोई सीटीओ वगैरह आ गया, कंट्री हेड आ गया या फिर यूनिट हेड आ गया, तो उनको भी कई बार प्रोजेक्ट की ब्रीफिंग देनी पड़ जाती है, तो उनको भी वो बताते हैं। और रिक्वायरमेंट को एनालिसिस करते हैं, किस काम के अंदर कितना टाइम लगेगा, किस टाइम किस टास्क के लिए कितना टाइम देना चाहिए, ये सारी चीज़ें भी एक लीड डेवलपर ही मैनेज करता है। और लीड डेवलपर हमेशा टेक्निकल होता है, मैनेजर कोई ज़रूरी नहीं होता कि वो टेक्निकल हो या फिर ना भी हो, राइट। उसके बाद मैं एक छोटी सी वीडियो में सोचा कि करियर पाथ का बता देता हूँ। तो एक जूनियर डेवलपर के बाद डेवलपर बनता है, फिर सीनियर डेवलपर बनता है, वो आर्किटेक्ट भी बन सकता है, स्टाफ डेवलपर भी बन सकता है और प्रिंसिपल डेवलपर भी बन सकता है। और एक और हिरार्की बनती है, सीनियर डेवलपर के बाद में वो टीम लीड बन सकता है, डिवीजन लीड बन सकता है और सीटीओ भी बन सकता है, राइट। सो इसके बाद में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में होता क्या है, राइट। तो बेसिकली एप्लीकेशन डेवलपमेंट होते हैं कैसे कैसे, देखो वेबसाइट्स भी बनती हैं, मोबाइल एप्लीकेशन भी बनती हैं, चाहे वो एंड्रॉयड हो चाहे वो आईओएस हो, विंडोज़ की एप्लीकेशन भी बनती हैं, राइट। और एपीआई बनाती है। अब एपीआई क्या होती है, वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से देख लीजिएगा अगर आपको ज़रूरत है तो, राइट। और एप्लीकेशन की डिज़ाइनिंग भी होती है कि कलर्स कैसा रहेगा, कैसा दिखना चाहिए, मोबाइल के ऊपर कैसा दिखेगा, ये सब भी होते हैं। बग्स भी रिजॉल्व होते हैं कि आपने प्रोडक्ट बना दिया, अब उसके अंदर काफ़ी सारी गलतियां हैं, मिस्टेक्स हैं, उनको हम बेसिकली बग्स कहते हैं, उनको भी रिजॉल्व करना पड़ता है। सॉफ्टवेयर डेवलपर्स मेनली दो टूल तो कम से कम यूज़ करते करते हैं। एक तो गिट होता है अपना कोड मैनेज करने के लिए। अब 10-15 डेवलपर्स काम कर रहे हैं, उनका कोड किस तरीके से मैनेज होगा, कहीं कोड उड़ गया, पुराना कोड चाहिए, सारे की सारी चीज़ें। जीरा होता है जहाँ पे हम देखते हैं कि हमने कौन सा कौन सा आने वाले टाइम में काम करना है, एक महीने बाद में क्या काम करना है, एक महीने पहले क्या काम हो चुका है, और अगर उस काम में प्रॉब्लम है तो क्या क्या प्रॉब्लम है, कुछ क्लाइंट से पूछना होता है तो हम यहीं पे पूछते हैं, और टाइमिंग की इस टास्क के अंदर इतनी टाइमिंग लगेगी, सब की सब यहाँ पे जीरा पे डिफाइन होती है, राइट। उसके बाद में देखो मीटिंग, एक डेवलपर को कौन सी कौन सी मीटिंग करनी पड़ती है। एक तो डेली मीटिंग होती है जिसके अंदर पूरी टीम होती है, उसके अंदर मैनेजर भी हो सकता है, टीम लीड तो होगा ही होगा, और जूनियर सीनियर जितने भी डेवलपर्स होते हैं सबके सब होते हैं, राइट। कई बार टेस्टर्स भी इस मीटिंग के अंदर होते हैं, तो वो डेली एक या तो मॉर्निंग में या फिर इवनिंग में एक मीटिंग होती है, उसके अंदर बताया जाता है कि आज मैं ये काम करने वाला हूँ या फिर मैं ये काम कर चुका हूँ। कोई रश नहीं होता, ऐसा नहीं होता कि उसके अंदर डांट डांट वाट पड़ती है, जस्ट एक स्टेटस देना होता है, राइट। उसके बाद में meeting with client for requirement. Senior developer और जो लीड डेवलपर्स होते हैं उनको बेसिकली क्लाइंट के साथ में रिक्वायरमेंट के ऊपर बात करनी होती है कि यार रिक्वायरमेंट बताता है, क्लाइंट रिक्वायरमेंट बताता है कि यार मुझे ये चीज़ बनानी है, और हम बताते हैं कि ठीक है इसमें इतना टाइम लगेगा, हम ऐसे ऐसे करेंगे, और कुछ इश्यूज आते हैं कि ये चीज़ फिजिबल नहीं है, तो वो भी इसके अंदर डिस्कस होते हैं। बाद में एक मीटिंग होती है प्रोजेक्ट मैनेजर के साथ में, तो ये हो सकता है कि डेली हो, हो सकता है दो तीन दिन के बाद मीटिंग हो, और हो सकता है कि वो सडनली कोई रैंडम मीटिंग भी कर ले कि यार प्रोजेक्ट में क्या चल रहा है, क्लाइंट का फीडबैक अच्छा नहीं है या फिर अच्छा है, तो वो पूछने के लिए।
Communication with tester for bugs and issues. क्या होता है कि जो टेस्टर होता है, जो हम भी चीज़ बनाते हैं, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन बनाते हैं या फिर वेबसाइट बनाते हैं, उसकी टेस्टिंग होती है। वो developer टेस्ट कर, टेस्टर टेस्ट करता है और टेस्टर उसमें से बग बताता है, कुछ इश्यूज बताता है कि यार ये चीज़ ठीक नहीं है, ये चीज़ क्लाइंट के हिसाब से नहीं बनी हुई, ये चीज़ गलत है, ये चीज़ चल नहीं रही। तो अब developer को उससे बात करके कि क्या चीज़ ठीक नहीं चल रही है, और कई बार ऐसा होता है कि टेस्टर को गलतफहमी हो जाती है कि यार ये चीज़ चल नहीं रही है, बट वो चीज़ ठीक होती है, राइट। तो उसमें कम्युनिकेशन होता है, कुछ इशू होते हैं तो डेवलपर्स बग्स को फिक्स करते हैं। उसके बाद मीटिंग विद टीएल, ये कुछ ज़रूरी नहीं होता वैसे तो, इसको स्टेटस मीटिंग भी कह सकते हो, बट कई बार ऐसा होता है कि आपकी वन टू वन भी मीटिंग होती है। जैसे कि कोई एक developer है वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है या फिर उसको इश्यूज आ रहे हैं, दूसरी टीम से कुछ इश्यूज हैं, तो वो उस मीटिंग के अंदर बेसिकली रिजॉल्व होते हैं, राइट। एक पंद्रह दिन, देखो एक स्प्रिंट आपको एक लिए हो सकता है कि आपके लिए एक नया वर्ड हो। स्प्रिंट का मतलब होता है कि हम एक टास्क डिसाइड कर लेते हैं कि पंद्रह दिन के अंदर हम इतना काम करके देंगे, तो उसको बेसिकली स्प्रिंट कहते हैं। तो स्प्रिंट के स्टार्ट होने से पहले हम एक मीटिंग करते हैं और ख़त्म होने के बाद में एक मीटिंग करते हैं, राइट। सो इसके अंदर स्टार्टिंग के अंदर हम ये डिसाइड करते हैं कि क्या क्या काम करने वाले हैं, कौन कौन क्या क्या काम करेगा, और पंद्रह दिन के बाद में अगर कुछ काम बच गया तो क्यों बच गया, और काम हो गया अच्छा था या फिर बुरा था, हमने हार्ड डेडलाइन ली, टाइम टाइम पे सब कुछ कंप्लीट करते, सारी चीज़ें इसमें डिस्कस होती हैं, राइट। उसके बाद में रिक्वायरमेंट एनालिसिस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। देखो जब भी कोई प्रोजेक्ट आता है तो सबसे आने से पहले जो उसका लीड developer होता है वो, या फिर टेक्निकल आर्किटेक्चर होता है, यानी कि वो एक नेक्स्ट स्टेज होती है developer की, वो एक प्रोजेक्ट का एनालिसिस करता है कि यार इसके अंदर में क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, कितने हमें डेवलपर्स चाहिए, कितने जूनियर developer चाहिए, कितने सीनियर developer चाहिए, क्या टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे, सब कुछ। उसके बाद में एक होती है स्प्रिंट रिक्वायरमेंट होता है। स्प्रिंट रिक्वायरमेंट बेसिकली होती है वो टीम लीड या फिर एक सीनियर developer भी कर सकता है। उसके अंदर क्या होगा, जो पंद्रह दिन का हमारा काम होता है ना, दस से पंद्रह दिन की स्प्रिंट बनाते हैं, उसके अंदर हम देखेंगे कि हमें क्या क्या काम करना है और किस टास्क के ऊपर कितना टाइम लगने वाला है। वो इस वाले जो रिक्वायरमेंट होती है वो भी developer ही बताते हैं मैनेजर को या फिर क्लाइंट को कि भैया हम इसके अंदर पांच टास्क कर पाएंगे और हर एक टास्क तीन तीन दिन का है और इतना टाइम लगेगा और ये जो बंदा इस टास्क के ऊपर काम करेगा, राइट। और टाइम एनालिसिस, कई बार कुछ बग्स आ जाते हैं, फिर टास्क टास्क होते हैं हमारे पास, तो उनकी हम टाइमिंग एनालिसिस करते हैं कि बग आ गया तो हो सकता है कि उसके अंदर पाँच मिनट ही लगें, कुछ छोटी सी प्रॉब्लम हो, हो सकता है उसके अंदर दो तीन दिन लग जाएँ। तो ये सारी चीज़ें हम, ये वाली चीज़ें होती हैं, ये भी हम एनालिसिस करते हैं developer लोग, ठीक है। आर एन डी वर्क होता है, कई बार ऐसा होता है कि जो हमने अब तक कुछ डेवलप ही नहीं करा हो, ठीक है। मान लो कि आपको कुछ चैट एप्लीकेशन डेवलप करनी है, राइट, आपको वीडियो कॉलिंग करनी है, बट आपने उस पर कभी काम नहीं करा, तो उसके लिए आप अलग से आर एन डी करते हो पहले कि यार ये फिजिबल है कि नहीं है हमारी टेक्नोलॉजी के साथ में, क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी, हमें कितना पढ़ना चाहिए और कौन इसको developer कर सकता है कौन नहीं कर सकता। तो उसके ऊपर आर एन डी भी बेसिकली एक developer करनी पड़ती है, सीनियर या फिर लीड डेवलपर वो करता है, ठीक है। बट इतनी सारी चीज़ें करने के बाद भी हो सकता है कि जो हमारी टाइमलाइंस हो, डेडलाइंस हो, वो थोड़ी सी पंद्रह दिन की टाइमलाइंस होती है स्प्रिंट के अंदर कि हम चौदह दिन में भी कंप्लीट कर लें और कई बार सोलह दिन भी लग जाएँ। तो ये प्रीटी पॉसिबल होता है। ऐसा कभी ज़रूरी नहीं होता कि पंद्रह दिन है तो पंद्रह दिन में करना ही पड़ेगा, नहीं तो मौत आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद में इंटरव्यू और स्पेशल ट्रेनिंग। देखो, एक डेवलपर होता है वही एक दूसरे डेवलपर को हायर कर सकता है, राइट, क्योंकि एक एचआर वाला होता है या फिर कोई मैनेजर होता है, वो टेक्निकल बंदा नहीं होता। तो जो हमारे डेवलपर्स होते हैं उनको इंटरव्यूज़ भी लेने पड़ते हैं, और इंटरव्यूज़ देखो टेलीफोनिक भी हो सकते हैं, फेस टू फेस भी हो सकते हैं। कई बार जब हम पूल कैंपस करते हैं, किसी कॉलेज वगैरह में जाते हैं, तो भी दो चार डेवलपर्स जाते हैं इंटरव्यू लेने के लिए। और देखो कई बार ऐसा होता है कि मान लो एक नई टेक्नोलॉजी का प्रोजेक्ट आ गया है और हमें चाहे चार या पाँच साल हो गए हो काम करते, बट उस टेक्नोलॉजी पे काम नहीं करा, तो हमें ट्रेनिंग चाहिए होती है प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के लिए। सो उसके लिए जो हमारी ट्रेनिंग टीम होती है वही मैनेज करते हैं कि किस तरीके से ट्रेनिंग करवानी है। हर एक अच्छी कंपनी के अंदर अलग से ट्रेनिंग टीम होती है पंद्रह बीस बंदों की, तो वो आर एन डी भी करते हैं और ट्रेनिंग भी करते हैं। और हो सकता है कि एकदम से प्रोजेक्ट आ गया और हमारी ट्रेनिंग टीम को भी नहीं आता, तो हम एक्सटर्नल फैकल्टी भी हायर कर लेते हैं, राइट। और उसके बाद में इन्वायरमेंट कैसा रहता है, देखो इन्वायरमेंट पहली बात तो तीन चार चीज़ों पे वेरी करता है। आपके क्लाइंट, सबसे बड़ा उसके अंदर रोल होता है क्लाइंट का, कि अगर आपका क्लाइंट है नॉर्मल बिहेव कर रहा है कि ठीक है यार काम हो रहा है तो हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर वो डंडा दे के रखता है कि भैया काम करना ही करना है, आज तक करना है, मुझे कल तक चाहिए, तो मैं आठ नौ दस घंटे तक भी स्क्रैच करना पड़ता है। नॉर्मली जो डेवलपर काम करते हैं वो छः से सात घंटे करते हैं, बाकी एक दो घंटा वो चाय कॉफ़ी थोड़ी गपशप चिल मारने में थोड़ा लग जाते हैं, थोड़ा बहुत घूम फिर भी लेते हैं, राइट। और कई बार ऐसा होता है कि थोड़ा ऑफिस से लेट आ गए या फिर जल्दी चले गए, तो वो भी नॉर्मल होता है, चल जाता है। उसके बाद में जो प्रोजेक्ट जब बनना शुरू होता है ना, तब क्लाइंट को कॉन्फिडेंस नहीं होता, तो हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट देना पड़ता है और हमें सारी चीज़ें टाइम पे कंप्लीट करनी होती है, ताकि जो हमारा क्लाइंट है उसको लगे कि यार सब सही है और ये लोग कर पाएंगे, राइट। और कई बार ऐसा भी होता है कि एक डेवलपर के पास प्रोजेक्ट नहीं होता। मान लो कि मेरा प्रोजेक्ट आज ख़त्म हो गया है, तो कोई ज़रूरी नहीं कि मुझे कल से ही नए प्रोजेक्ट में भेज दिया जाए। हो सकता है एक महीना लग जाए, दो महीने लग जाएँ, और विद इन दैट टाइम मैं पूल कैंप पूल के ऊपर भी कहता हूँ, कुछ लोग पूल कह देते हैं, कुछ लोग कंपनी बीच कह देते हैं, उस पर रहते हैं और उसके ऊपर हम जस्ट स्टडी करते हैं, कुछ नई टेक्नोलॉजी सीखनी होती है खुद से सीख लेते हैं, पढ़ लेते हैं, राइट। तो ये होता है इन्वायरमेंट। तो ये एक कंप्लीट आप कह सकते हो डेली रूटीन और एक डेवलपर का कह सकते हो कि वर्क स्टाइल, लाइफ स्टाइल कह सकते हो। सो ये कंप्लीट जाता है। तो कुछ कन्फ्यूज़न है आपको तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, कुछ क्वेश्चन है तो पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।